दोस्तो नमस्कार आपका स्वागत है और सितंबर दोजार चोईस की मासिक चर्चा में एक बार पुन हम श्री देवेंद दुग्गे जी के साथ मोजूद है हम दोनों को सास्त थोड़ा नरम गरहम है इसलिए आज देवेंजी ने कुछ मुद्दे छाटे हैं उन पर चर्चा क करते रहेंगे मेरी आवाज आपको कम सुन्दक मिल सकती है लेकिन बाची चुरू कर आप से पहले हम आदरनी संभानी सील दुग्गे साथ जी को याद करना चाहते हैं आज उनका 88 जनम दिन है और देवेंजी की पिता जी है और मुझे भी अपने बेटे सरीके मानते थे तो बिल्कुल थोड़ा सा है लेकिन मुझे लगता कि कहीं पिता की आयद होती है तो दो शब्द उनके लिए किसे याद करते हैं अब मैं ऐसे बेटी की तरह देखता हूं तो उनको उनमें मुझको एक आदर्श पिता दिजराता है जुन्होंने सारी तकीफे उठाकर भी अपन कि पूजय भी करता हूं तो मुझे याद हाता है पकजी न एक एक बार भगवान शेव का रोल किया था जब वह एक लाटक था बिल्कुल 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 में तो उनको बइन में नजर डाले जाये तो उनका फोटो आप देख लेते हैं titi उनका प्रेंहीजD चलिए हम चर्चा वाले विशे पे आते हैं, आज क्या दर्शकों के लिए लाएं हैं? लुए में परवासपर था, जनताम अविश बोहाथ ही गया था, तो वहा को मैं को शुआया हैं क्लिए मैं मैं की होई जनप कोईशना हो, कर्षा दो ना क लुए में अपकल ना की शुष वहां बाहर हैं? जनतां आम जन्दा बाह शुष हैं? ये बाध देखने में निधर आदी। ये कहना ठीक नहीं है कि मंता बेनर जी के खिलाफ सत्ता के खिलाफ बुश्टा है ऐसी है पर वो आप्रोच घटना के प्रती है और उस घटना में मंता जी की जो प्रतिक्रिया थी उसकी विरून में अगर मम्ताप इनरजी उस समय इसको ठीक से अपनी रियेक्शन देती ऐसा नहीं लगता कि वो आरोपियों के साथ खड़ी है उनको बचाने का प्रयास करती नजर नहीं आती तो यह समश्या होती है नहीं इतने बड़ी तो रुभागे से घटनाए हो रही है जो नहीं होना चाहिए मैं इसे कानुन व्यवस्था से अधिक समाज में जो छरण हो रहा है चरित्रका उसको लेकर देखता हूं पड़ी जी और दूसरी सबसे बड़ी समिश्या यह है कि हम लोग अपराधियों को अपने आसपास होते हूए भी टॉलरेट करते हैं यह सब बहुत बड़ी मुसीबत है आपको उन लोगों को पता था डॉक्टर्स को कि यह जो आदमी है इसका अपराधी कृतिक आदमी है मैं उसके बारे उसके घर की समिश्या थी उसके अपनी समिश्या थी वो सब थी इसके बावज़त वो उसे टॉलरेट कर रहे थे क्यांकि उसके जो वहां का अधिक्षक था हॉस्पिटिल का वो उससे सपोर्ट करता था तो यहां से इसमें वो राजबूतिक पहलिवात है और वो जो अधिक्षक थे वो ममता बेरजी के बहुत ही नजदी की लोगों से हैं तो ममता बेरजी को इसके लिए सिज़े अपरादी नहीं ठाराता कोई भी लेकिन जो जिस तरह से उनकी प्रतिक्रिया बाद में आई आप किसी को बचाने के लिए खड़े हैं तो वो दुहत है ऐसा मेरा मन वर तो लोगों में इस तरह का गुस्सा वहां पर बहुत ज्यादा है यहां तक की लोग कहते हैं बस ही हो गया लेकिन जो हो गया कहने वाले लोगे उनमें वहां की प्रवासी जाता है तो मैं यह मानता प्रशाशन और शाशन मतलब तो मंत्री लोग तक किसी की बचाओं में आ जाते हैं या गिरफ्तार करने की मांग करते हैं तो वो दुखत बियाता है बारत की राज्यों में शादी से पहले मुख्य मंत्री मुझे देखने में आई हैं या देखने में आया हैं कि जो प्रोटेस्स करते हैं यह वी कुछ है आध्या पार्टी भी इसी तरह से काम किये विए बात सच कही आपने इनको जनता के जोड़े हुए लोग जनता के बीच अपने मुद्धे हर दिन रखने होते हैं अभी आपको यह बताओ कि जिस तरह से उनके वक्त आए बात में जिसमें उन्होंने काई कि पुरियत देश में या दिल्ली में या यूपी में वो आग लगाने की तैरी है आग लगा सकती है यह भी चलेगा वो भी इस तरह के वक्ते देना तो आग में घी डालेगा काम करने जैसा है तो ऐसा उन्हें नहीं करना चाहिए किसी भी हाल में क्यूकि यह बात करने का तरीका भी उचित नहीं है अभी मैं देख रहा हूं कि कलकता में जहां मैंने देखा उन्होंने हर लोकर कॉर्णर पे टीमसी सब्सक्राइब करें दिन भर मीटिंग करें और जनता को उनका पक्ष रखने की कोशिश करें जनता की बीच में कोई बात नहीं लोगतंतर में इस सब कहना ही चाहिए उनका भी हख है पर इट सेम टाइम जब भी आप कुछ कहते हैं तो संवेदन शील मामलों में अपनी जाती है मंगला देश में पास लगा हुए है मंगला देश में भी बहुत सारे परिवर्तन आई आपने तो दिखा ही है कि वहां पर एक चुनियों हुई सरकार की वैधानिक्ता में सिर्फ इतनी सी कमी थी कि वहां की जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी थी जो एक कमिनल पार्टी है जमात जिसे कहते है जमात इसलामी जमात नाम है उन्हों लोगोंने चुनाओ का भहिशकार किया था तो सिर्फ इसलिए कि उन्होंने चुनाओ का भहिशकार किया था विपक्ष के लोग उनकी सरकार को वैधनी माते थे अब देखिए उन्होंने इसका जो तरीका है बदला लेने का विपक्ष को पद से हटाने का जो उनका तरीका था वो एकदम अलोग तांत्रिक तरीका है इसके बावसर दोने वो अपना है आपने रेले निकाली आपने प्रेश्च दिया आपने विदेशों की मदद ली अमरिकाने मदद की पाकिस्तान ने मदद की अब तो हुआ है पाकिस्तान से हथियार में खरीदने शुरू कर भी हैं और इन सब के चलते बिना गल्ती के वहां के जो इस्थानी हिंदू है हिंदू मंदिरों को तुड़ा हिंदू को परिशान किया हिंदू को भी मारा दूसरों को भी मारा अफकोर्स लेकिन हिंदू को विश और बांगलादेश की संस्कृति है पंडीजी वो बंगाल की संस्कृति और बंगाल की संस्कृति मैं सच मानियें जो रविन्दा टेगुर जैसे लोगों से से इसको परीणा मलीडी हो वो संस्कृत niin bet xam kennt प्रिणा लेकर के भारत के लोग का यह कहना कि हम दिली में इंडिया में भारत में भारत में भी हम बंगला देशे से हाल करेंगे वह सुनकर के बॉध्यू होता है इसी मसले पर मैंने एक वीडियो भी देखा जिसमें वो टिकेट में उस दिन कहा मैं तो उसे टकेट कहता हूं कि यह सब तो हम उसी दिन कर देते हैं वो तो 26 जनुर्वन थी और ट्रेक्टर हमारे ने दिली की तरफ लाल के लिए की तरफ बोड़ गया अगर इस संसरी तरफ ग पुरे उससे गुजर चुके हैं भारत के राजीव गांधी का सिस्मेशन हुआ है वारा गांधी का सिस्मेशन हुआ है दो दू हमारे प्रधान मंत्री इस तरह से गए हैं उसके बावसुत हम लोग सबक नहीं लेना चाहते हैं तो इसको हम क्या कहें और बीच में आपको टो आपको शात्र जीवन हमारे पास अपक्षाओं का धेर होता है हमारी उम्मीदें बहुत साजी होती है बहुत जोशीले होते हैं उस समय हम कोई भी अगर आकर के थोड़ी से भी बात से हमें समझाए उसमझ में आये तो हम उसकी बात के साथ चले जएगे चात्र अंदुलन को सिर्फ अभी इस्तिमाल के ऐसा नहीं है मैं देख रहा हूं कि सबसे बड़ा इस्तिमाल तो इसका कम्मिनिस लोग करती है जे एनियो जे एनियो इसका बड़ा हुदा है वो लोग अभी से उन्हें इस तरह से फ्रीट के रते हैं उसके बात में मैदान में लाका के भी करती है जे प्रखाष नारेंट का अंदोलन जो शुरू हुआ तो उसमें चात्रों की सबसे महाद पूंपो में का थी बंगलादेश में जो भी हुआ उसके शुरूआ चात्रा भी को से हुआ लेकिन अगर आप वहां के चित्र दिखेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रदेशन कारी जो जगड़ा करने पहुँच के थे उनमें चात्र नहीं थे पढ़िजिए चात्र कम थे और उपद्र भी जा रहे थे उन पेशेवार आदत ना परादे जिसको के सकते हैं यह क्या होता है एक ट्रिगर पॉइंट है उन चात्रों को किसी तरह बर्गलाना बहुत आसान होता है और इसी के बाद दूसरे लोग आंदुल को टिक ओवर करें यह पद्दती हार जगह होती है जैप्रगाश आंदुलन में भी यह हुआ चात्रों का आंदुलन था लेकिन चात्रों के आंदुलन को हमारे ही देश के लेता हुने उन्होंने टेक ओवर कर लिया जो विपक्ष में थे और इंद्राजी को सब अख सिखाना चाहने थे जैप्रगाश नारेंग के आंदुलन के बाद में जो लोग आये वीपी सिंग आये चंदर शेखर आये यह लोग को तो उससे कोई चात्रों को बड़ा फायदा ऐसा नहीं है पर चात्रों का फायदा उठाकर इस तरह के आंदुलन करने की कोशिश होती है आपको याद होगा ऐसी प्रयास हमारे यहां जो CAA हुआ था उस समय हुए थे और किसान आंदुलन के समय भी शुरुआत हुई लेकिन किसान आंदुलन की तो बड़ी मजा की बात है कि उसमें किसान कम थे आप वह जाके इंट्रिव्यू करें इंट्रिव्यू है लोगों के पास तो उसमें गाड़ी चलाने वाले थे मजदूर थे किसान नहीं थे नौकरी करने वाले लोग थे तो मैं हमेशा यह देखता हूं क जो पॉलिटिकल टाक्ते हैं वो इसका फायदा उठाने में आगे रहती है एनिवे यह बहुत अच्छी विशे भी है तो हम इसी विशे अब यह अच्छी चीज है पर अभी जो पिछले सब्का में बात हुई है जो मेरा मन उससे बहुत खुश होता है वो है मोदी का दौरा व जल्दी अमन कायम हो किसी भी महाने से कायम हो वो जरूरी है तो अगर मोदी जाते हैं मोदी मेरी ख्याल से पहले दूसरे ऐसे नेता है जिन्हों ने इतनी बड़ी कोशिश की है और मोदी की हिम्मत थी कि उक्रेइन के मुँपर मैं सारी पुतिन के सामने बैठे हुए उन्ह किसी समझ्या का हल नहीं है तो इससे पुतिन को समझना चाहिए था पुतिन और उक्रेइन दोनों जैलिस की दोनों के बीच में जो शुरुआज होई यूदकी वह हमने एक बार जेकर किया था इक कैसे उनके बीच को परस्टनल लिगों के माध्यम से वो शुरुआज है और यह जो अंतर राष्ट्री शक्तियां है यह युद्ध को समाप्त होने से रोकते ही है बल्कि युद्ध को बढ़ावा देने का काम करते है इसका एक बड़ा हिस्सा इसराइल की वार में भी देख सकते हैं जहां हमास को आतन की संगिठम खुशित करके उन पर हमला हो रहा थ लेमनान, सीरिया, इराक इन लोगों ने बदद की उने हार तरह से तो जब हम ऐसे कोई काम करते हैं तो मेरी ख्याद से वह युद्ध को रोकने का तो नहीं होता युद्ध को भड़काने का ही काम करते हैं तो जब तक सारे वर्ल्ड के लोग ये तैन ही कर लेगी हमें से सारे लोक अ बंद को मेरी रा की लेगी हूँ जब तो मेरी झाल कि झाल व चाल से को बढ़ करते हैं और तैन काम कम जब किन र accountable को पस्ते हैं